इनका काम है जहां वो जीते और जहां दंगा यह हिंसा भड़की वहाँ जाके लोगों में बात करें काम करें वो कर नहीं रहे बल्कि विधान सभा में मुख्यमंत्री कौन-कौन मरे उनका मजब क्या था यह बता रहे तो यह और कॉंग्रेस कल प्रेस कॉंफरेंस की सोनिया जी ने आज राष्टपति के दरवाजी पर पहुंचे और वहाँ बीजेपी को दोस्ट देने में लगे है लेकिन मैं बताना चाहता हूं कि यह दो महिने का अंदोलन केवल नहीं है यह आज दो दिन की इंसा नहीं है दो महिने से लोगों को उकसाया जा रहा है ग्यारा दिसंबर को नागरिकता कानून का संशोधन हुआ चौदा दिसंबर को राम लीला में कांग्रेस की रैली हुई उसमें सोनिया जी ने कहा यह आर पार की लड़ाई है फैसला लेना पड़ेगा इस पार या उस पार सुनिया जी खुद कह रही है प्रियंका कह रही है कि लाखों को बंदी बनाये जाएगा नहीं लड़ेगा वो कायर कहलाएगा राहुल गांधी ने कहा आप डरो मत कांग्रेस आपके साथ है किसकी नागरिक्ता जा रही थी किसी की नागरिक्ता नहीं जानी है यह मालूम होते हुए भी जान बुझकर ऐसी गलत बयानी और डर पैदा करना यह इसकी प्रिष्ट भूमी है उकसाने का काम वही से शुरू होगा और जैसे 1984 में राजिव गांधी ने तब कहा था कि बड़ा पेड़ गिरता है तो धर्ती हिलती है मुझे लगता है 2020 के हिंसा का भी आर पार की लड़ाई या इस पार या उस पार का फैसला है यह सोनिया जी के वाक्या उतने ही गंबीर है और फिर शाहिन बाग में मनी शंकर गया है मनी शंकर वैसे पाकिस्तान में भी कि बात करके आएगी शाहिन बाग से हमें आशा नजर आ रही है कि सल्मान खुर्शी शशी धरूर कि समर्थन देकर आए और मुझा आश्चर होता है कभी कभी सिलेक्टिव चुप्पी होती है आज सुबस से सारे टीवी चैनल दिखा रहे ताहीर जो आमाद्वी पार्टी का कॉर्पर्टर है जिन पर पहले भी हिंसा जो बीज डिसेंबर को ही उसका भी वो एफायर दर्ज है उनके घर में पूरा असला मिला है पूरे दंगे की तैयारी मिली है उस पर कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी चुप है अमाना तुल्ला कॉंग्रेस के विधायक उन्होंने कहा था वो अभी आमाद्मी पार्टी में है तो आमाद्मी पार्टी के अभी विधायक है उन्होंने कहा कि आपको टोपी पहनने को मना होगा कहा है C M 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 यह तो क्या है और असाम को अलग करना पड़ेगा यह भी तो उक्सानी वाली चीज़ें उस पर ना कॉंग्रेस बोल रही है ना आम आदमी पार्टी बोल रही है और हिंसा के माहौल में शांती कायम करनी की अमनी ड्यूटी भूलकर राजनीती कर रहे हैं हम ऐसे राजनीती की भर्चना करते हैं और दो उलेक मुझे करने हैं जिस हिंसा में एक आईबी के ऑफिसर अंकीट शर्मा और पुलिस के एक हेड़ कॉंस्टिबल रतनलाल इनकी शहादत होती है डी सी पी ए सी पी जक्मी होकर हस्पिटल में भरती होते हैं चपन पुलिस जक्मी होते हैं पुलिस पर हामला किया गया और इतना सब हुआ तो भी हम देख रहे हैं कि यह पार्टी अच्चुप है उस पर ज़्यादा बोल नहीं रहे इतने पत्रकारों कर हमले हुए हमारी तो मैं तो सुचना प्रसारण मंत्री हों तो मुझे बहुत दुख है इसका कि पत्रकारों को भी बक्षा नहीं किया और ऐसे में पत्रकारों का वाइलन्स, पुलीस पर हमले, ताहीर के घर में असला मिलना, अमानत उल्ला का बयान, जिन्ना वाली आजादी की मांग, सो कोरोड, पंध्रा कोरोड का एक धंकाना अंदाज, इसके बारे में चुपी करोगे, और बीजेपी सरकार को सवाल पूछोगे, जिन्नोंने शांती भी कायम की है, जाज भी चल रही है, तेजी से चल रही है, और दोशी मिश्चित साबित होंगे, और इसमें आपका बयान की इस पार होगा या उस पार होगा, क्या मतलब है, आरपकार की भाषा आप बोल रहे हैं, जिससे एक की भी नागरिकता नहीं जाने वाले है, और इसलिए भारतिय जन्तापाठी की भूमिकातो, प्रधान मंत्री, ग्रह मंत्री, रक्षा मंत्री और सभी हमारे अध्यक्षा और नेताओं ने हमेशा रखी है, हम सर्व समाज को एक नजर से लेखते हैं, लेकिन इस तरह का जो सारा प्रियास चल रहा है, यह राजनीती है, ओची राजनीती है, हम इसकी बर्चना करते हैं, Friends, the situation after two days violent incidents in northeast Delhi are under control, the arrests have been made, the inquiry is fast-tracked, and I am very sure that this will bring out the real culprits behind this violence. in such a situation the duty of all political parties and everybody has to be to consolidate peace to have dialogue with people but what we are seeing those who got elected from the area from where the violence has been reported they are absent from the scene and who started this this is not today violence it was what was put on boiler for two months on 14 December after three days of passing of CAA Congress said the rally at Ramlila Maidan and in that Congress President Sonia Gandhi said now we have to decide is part yeah is it not instigation Priyanka said hundreds of thousands of people will be put behind bar is it not misinterpretation and is it not instigation Rahul said of Daromath Congress of case of and money Shankar went to Pakistan and said many things and went to Shaheen back also Salman Kurshid Shashi Tharoor and when they are so vocal in in Shaheen back they are selectively silent on today's day-long report by all channels that a a corporator of Amar B party Tahir his house has become a factory of rights all kinds of ammunition petrol bombs and stones of various size have been shown on picture nobody is saying anything in Shaheen back there were two slogans of Jinnawali Azadi and break Assam from India no word of protest there was a speech by an MP that 15 crore are more effective than 100 crore or can take the challenge is it not instigation or what and now what we are seeing one police personnel Ratan Lal and one IB personnel Ankit Sharma died DCP ACP injured 56 police are in hospitals this was not a pre-planned attack it was many journalists they have been targeted not a word against these such attacks that's a selective silence and they are now talking yesterday they held press conference and today they went to president to say that this is what is happening and BJP is to blame this is worse kind of blame game this is worse kind of politics we condemn it and like in 80 20 1984 when Raju Gandhi defended the violence by saying that when the big tree fails earth shakes today Sonia Gandhi's 14 December speech is far ya was far also has instigated the mobs that's all from my side yes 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 that's a party statement also yes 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 these are my leaders and these are my official statements other statements if made by somebody court is their process of law is there that is what I said Tahir's residence full with ammunitions Amandatullah's instigating speeches jinnawalia the slogan hundred crore and fifteen crore we're also instigating you should have been implicit you at that time but as I said BJP's plank is very clear my prime minister my party president my army my home minister and my defense minister have very categorically told what BJP stands for and therefore I don't want to comment because you are channels 24-7 you are word by word how you know I don't know but word by word what advocate says what what it's your job but unless code decides something I'll not comment can do it the I have a whole whole and this is को भी ऑपोजिशन पार्थी का पालन करना चाहिए धर्म जो नहीं कर रहे है वही तो मैंने गिनाया सारा transfer of honorable justice मुर्लिधर was done pursuant to the recommendation done by the supreme court collegium head by chief justice they recommended on 12 february so what is the thing this is the fact and and one minute and transferring the judge consent has been already taken so all process know what is timing timing is after the color collegium with the recommends then only government acts justice मुर्लिधरन की तबादला है वो एक प्रशासनी तरीका जो है तबादलों का judges का उसका सौफी सरी पालन करते हुए हुआ है सर्वों उच्चतम न्याय लेके मुक्खे न्याय धीशों के नेतुत्यों में जो कॉलेटन हिशनस हाए उप्रेस भार्जीन करते हические है i उनकी स्वहरश होती वो बारा भर्री को हुए थी और उस शिर्वार के अधार पर करते हैं है तो कि तो वह और्डर अभी हुई है और उसके लिए जो उनकी कंसेंट लेनी ज़रूरी होती है वो भी ली है तो इसमें कुछ है नहीं किसी यानि यही तो मैं कहे रहा हूं कि Congress is trying to divert attention from their own responsibility we are asking why you are selectively silent and why you instigated the mob for last two months that has resulted in this kind of violence what we have seen and what should not have happened at all नहीं मैंने देखा नहीं वह ऐसा है सामन आप सब लोगों पत्रकारी वहां जा रहे थे उन्होंने रखा फिर कमाल हो गया a questions that एक हाट वही ग्रह मंत्रि का इस्तिवा मांगना यह ओची राजनीते है और इस ओची राजनीति और अप पूरी बत्सना करते है क्योंकि ग्रह मंत्री है कि जो लगातार उस के Tibet दिन नजर बनाये है वो उन्हीं के समय सुचकता और जो काम लगातार उसके बारे में कर रहे हैं उसका परणाम है कि धन्यवाद मित्रों परदार हिंदी न्यूज चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए दखबरदार हिंदी न्यूज चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को लाइक करें धन्यवाद